हस्त में दून हाथ से करना मुठी मारना हैंड प्रैक्टिस करना ये जो है ये क्यों नहीं करना चीए इसके side effects क्या है इसके myths क्या है इसके बारे में आज आप से बातचीत करने वाला मेरा नाम है रौटर दीपक रहेकर में मनोविकार सेक्स रोग सम्मोहन तथा व्यसन मुक्तितनियों महाराश्ट में पिछले 40 साल से आकोला में प्रैक्टिस करो हैंड प्रेक्टिस या हस्त में तुन्या मुट्टी मारना इसका मतलब यह होता है कि खुद ने खुद को सेक्षुएली सेटिस्फाय करना अपने हाथ से अपने पेनिस को स्टिमूलेट करना रप करना धर्शन करना जिसे बहुत अच्छा लगता है दोपामिनเिन का सीक्रेशन दिमाग में होता है, एक sexual आनन आता है, sexual experience आता है, और उसमें ejaculation होता है, और एक वो sexual activity है, तो ऐसा कुछ गलत है क्या? बिल्कुल गलत नहीं है, masturbation कोई गलत नहीं है, नॉर्मली लोग करते रहते हैं, और आपने statistically देखा तो research ऐसा बताती है कि 14 से 17 साल के उमर में जो बच्चे है, वो 74 परसेंट लोग हस्तमेथून करते हैं, लड़के, और 48 परतिशत महला है, लड़कियां वो हस्तमेथून करती है, लड़किया भी करती ह हस्तमेथून, और 57 और 63 साल के बीच में, पुरुष जो है, वो 53 परसेंट, 3 CT परतिशत मेथून करते हैं, और 35 प्रतिशत अरटे हस्तमेथून करती हैं, तो पर जब आदी धूनिया हस्तमेथून कर रही है, तो या क्या गलत हो सकता है, बिल्कुल ही नहीं, गलत होई सकता मगर हमारे बाबा, महाराज, नीम, हकीम, अलग-अलग 30 के लोगों ने इसके बारे में बहुत भर्म फैला के बैठा हुआ है, और भर्म ऐसा है कि हस्तमे तुन गलत है, हस्तमे तुन बुरा है, हस्तमे तुन अच्छा नहीं है, हमारे धार्मिक अधिश्टान है उसको, religious, cultural, social, इसमे उसको ban किया गया है, पहले सही, सालों से, और वो अंग्रेज उने जान बुछ कर वो डाला हुआ है हमारे भारतिय लोगों में, अभी इसमे लोगों में क्या प्रहंतिया है, मिच्स क्या है, क्यस्तमे तुन अभी मेरे पास में आया था, उसको आखों से कम दिखाए द हे लोगोल और हातिसे करें तो हात की ऊपर बाल आ जाते हैं, फिर हस्तमेतुर से खुद जो है, पतला हो जाता है। हस्तमेतुर से नफून-साक अत्वा आता है हस्तमेतुन, से भच्च्तमेत् से पएदाणिया होती हैं एनफ्रिडिलिटी होती है, बीर पकल दिखा पेसिता बहरान्तिया लुग में एक बुंद वीर्य का अस्षी भून्ध के बराबरीका बोलते अंगा। तो कितना खून चले गया और कितनी कमजूरी आपको आ सकती है ऐसा भी बोला जाता है लिंग तेड़ा होता है लिंग छोटा होता है लिंग दूबला होता है लिंग पतला होता है स्पर्म काउट कम हो जाता है। ऐसे अलग-अलग ययू हैं लोगों निमाग में हस्टमे तुल के बार deti भी है . और फिर यदि हस्टमे तुल हमाइरे पास में आपको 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 एलाज करेंगे और ब्रूत पैसा करना लगे तो दिवास में कमजोरी आ रही है याद नहीं रहता आचकल और यह हस्तमेतुन के वज़े से हो रहा है शारी कमजोरी आई हुई है ऐसे अनेक प्रॉब्लम्स लेके लोग मेरे पास में आते है एक्शली हस्तमेतुन यह नॉर्मल है वीरिया जाने से बाहर निकलने से कुछ भी कमजोरी आती नहीं है वीरिया गमा देने से बाहर देने से कुछ भी होता नहीं है कोई नुक्सान नहीं होता है नॉर्मल हो इतना इतनी फर्म बिलिफ लोगों की दिमाग में है तो लोग मानने को तैर में लोग बोलते है वह तेड़ा हो गया लिंक हस्तमेतुन के वज़े स कोस्तेदे नों नौर्मल है उसके साईड एक साइफ्क्स का में है तो शाइड एक साइफ्क्स कारना होता है सैट अंपार्श होता है बहुत ही बुरा लगता है, खुद के बारे में खुद का मन अच्छा नहीं बूलता है, सेल्फ एस्टिम कम हो जाती है, स्वपरतीमा मलीन होती है, और फिर गिल्ड आ गया है कि मैं ठीक नहीं कर रहा हूं, गलत कर रहा हूं, दिमाग में वही वही वी विचार, फिर काम में मन ने लगना, फिर भूल जाना, वह एक्चलिय अस्टमें तुन से नहीं हो रहा है, वह बिलीव सिस्टिम जो है उससे हो तो वह जो डिपरेशन है, उसके उपर घसरे तो हो जाएंगी, और वजये ना में कोई hard वस्टू डालती है, तो वजये ना में इंजूरिय हो जाएंगी, बहुत ज़्यादा घसेंगे, तो इंजूरिय पिनिस को हो सकती है, तो फिनिस को इंजूरिय होना यह और उससे problem हो सकता है, infection होगा, तो हस्तमे हितुन करने के समय कभी भी लूब्स, लूब्रिकंट्स का वापर करना चाये, तेल का वापर करना चाये ताकि friction ज्याधा नहीं होंगा, घर्शन ज्याधा होंगा और ज्याधा घस घस के injury नहीं और जखम नहीं होंगे और जब औरते जब करती है तो सेक्स टॉइस का वापर करके करना चाहा हस्तमेथुन क्लाइडरोल स्टिमूलेशन से हस्तमेथुन करना चाहा औरतों ने ताकि इंजूरी नहीं होंगी नमबर एक तो यह बहुत जुरूरी है तो पहला मैंने बता है गिल्ड फिलिंग आगने दो और गया हो गया अब ईसको रहता है क्या है और चन्कायोन बाद दसके लिए करें खास्तरा और क्सके जाय सोच हरे घर आइस नहीं कि सब्सक्रण्रं में भी होगा नहीं भी देडी देडी जहां जाता है अब नॉर्मल्म करें मेरं करें है उसको मजा नहीं ये मैं अिक पिर हैं MER वह तो उसको ज्यादा मज़ा शादी के बाद में भी अस्तमेतुन में आता है जो बहुत दबाके बहुत प्रेस करके करेगा और सेक्षी नहीं करेंगा तो प्राबल्ब्लम हो सकता है डिक्रीज सेक्शुवल सेंसिटिविटी चबसा जो प्राबलेम अस्तमेतुन का वह है कि में यहक तुम्सिए नाब भी कर रही है तो अन्कों करने के बाद में उनको आथ लगता है। वैसा उसमें कोई मज़निया है करने में कि करने में भी जuri ने में भी जौरी है काम हो रही है तुम के क्यों किचों क्यातже करने में कॉन सब्दों करऊ जलती है उनका परीवर्थित हो गया करो घर में समझो कुछ फ्रा समय मिल गया फटाख से कर लो निकाल लो और बार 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 ऐसा करेंगे तो एक कंडिशनिंग बन जाती है और उससे प्री मैचरी जैकुलेशन का प्रबलेम होता है और वो बात में शादी के बात में प्रॉब्लेमटिक हो सकता है जो प्रॉब्लेम होता है हस्त मैतुन से वह होता है कि डिक्रीज सेंसिटिविटी टो पीपल मतलब पार्टन के साथ में लोगों के साथ में क्यूंकि वह उसमें गुता हुआ है तो पार्टन साथ में सेक्स नहीं करेगा रिलेशंशिप अच्छी नहीं बनेगी अकेल अकेले जब एक विजये सिजन तरुछ सब्सक्राइब करें सार्वत्स संथ नहीं मांचिक ब्यमारि होसकती है असते प्रोबं वेसी नहीं है थह को अगलर तैयल से सब आदी करते हैं मगर प्राप्लिम्ज अप्राब्लेम्स आप जांते पहर जाने की इच्छा ने होगी वैस्चा के बास में जाने की इच्छा नहीं होंगी ब router ऒर में आपको अच्छा लग रहा है शान्ती से और जो एक्साइटमेंट में आप आप कआम में ख्लारेइँगा क्योकि आपकी जो सेक्स भूए वी शेंट आप में ब्डोड राएजा रही और प्रेग्नाशी में पोला हुआ तर्व त्समें चुन करतें पतनी बाहर काओ गई हुई है यदोनों अलग-अलग रह रह रहे है कुछ कारंट से, अपरेशन है तो थाम सुन करते हैं, क्योंकि आठा ढ़ा है। दिन 15 मिलते नहीं है तो यह सुन करते हैं। दोनों भी जोग मुछिली थाम करते हैं। बाई बोलती कि कि अपना मूड नहीं है पत्ति को लग रहा है कि पार अब हैं तुछा हो में थाक ख़या है , अब ह correspondence कर थे करो हैंकि अना डीष यदा फ्रिक्षन ज्यादा करते हो घसते ज़्यादा नहीं हूँ आप कंडूम लगा कि हस्तमें कर सकते ता कि ज्यादा मतलब घर्शन नहीं होंगा और मतलब जखम होने के चांसे का में अधिक लगाया तो और ज्यादा अधिक्साइटमेंट होंगा और अवरते भी भाइबेटर लगाई करते तो अच्छा होंगा और अवरतों ने जब कुछ डालते अंदर तो वह साफ सुद्र होना चीए स्टराइल होना चीए तब उसको अंदर ढालने काने तो प्राब्लम हो जाएगा इंफेक्शन हो जाएग तो हस्तमेतुन इन शॉट कुछ प्राब्लम नहीं है मगर साफदाने परतनी चाहिए गिल्ट नहीं होना चाहिए तो फिर हस्तमेतुन ठीक है अधरवाइस उसके साइड इफेक्ट्स इदिया आप देखते हैं और साइड इफेक्ट्स से बचते हैं क्येरफुली करते तो प काफी बार हमारे पेशेंट्स ऐसा में पूछते हैं कि हमें सिल्डानाफिल मतलब वायगरा टालाफिल ऐसी अलोपेथी की दवाई नहीं होना और हमें आयरोडिक चाहिए तो मैंने स्पेशिली यह ब्रैंड बना के लिया हुआ है हाट स्टैमिना स्पेशिली मैंने बोलके बनाके लिया हुआ है कंपणी के तरफ से यह कैप्शूल है कि दस कैप्शूल है और यह पूरा डग्मा मिलता है तो इसमें मेनली जो है जो काम का है वह गोल्ड है इसमें गोल्ड लवसोना शिलाजीत मुसरी केसर एंड शुद्धमकरदवच यह हाट स्टैमिना करके यह न आप और कर सकते हैं जिसमें डेफिनेटली आपकी इम्मिनिटी बढ़ेंगी ताकत आएंगी वीगर वाइड लेटी बढ़ेंगी जोश जुनुन उत्साएगा थैंक्यू बेरे मच्छू सेख समस्याओं के बारे में मेरे काफी सारे वीडियो है उसका आमने एक आनलाइन व शिकरपतन ये कैसे ठीक करना और काफी सारी सेख समस्याओं के बारे में जानकरी दीवी है वो समस्याओं की जानकरी से आपकी सभी सेख समस्याओं का समाधान हो सकता है तो यह आप ऑनलाइन रेकॉर्डिंग कोर्स जो है तो यह ऑनलाइन रेकॉर्डेड कोर्स आप हमारे आप से ले सकते हैं उसका description निकिजे दिया हुए link दियुए अप की और वैसे ही आप telegram group से आप जूड़ जाते हैं हमारे WhatsApp group से जूड़ जाते हैं या website से तो आपको यह online course के बारे में कर सकते हैं thank you very much कर दो आपको यह जाते हैं